नमस्कार दोस्तों पॉन्वाइकनम में आपका स्वागत है आज कमार टॉपिक है पर्मूटेशंस और कॉम्टेशंस और कॉम्टेशंस में आज हम अगला पार्ट कर रहे हैं एक्सराइस 3.3 का एक्सराइस 3.3 का बेसिक पार्ट में अप्लोड किया था कल और साथ में मैंने अपनी एक्सराइस का फॉर्स पार्ट भी अप्लोड कर दिया था ठीक है यह वीडियो जो मैं छुटे चुटे पार्ट में दे रहूँ उसलिए दे रहूँ कि चीजे आपको बहुत तरीके से बा करना नहीं है कि आज के काम में थियूरी जादा है और उसलिए आज में स्क्रीन पर दोस्तों आज के टॉपिक को शुरू करते से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर अभी तक आपने अमरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब आईए दोस्तों ज्यादा बात नहीं करते हैं आज के टॉपिक को शुरू करते हैं क्या देखे रखा है कॉश्चिन नुबर सिक्स डिटमाइन जी नंबर अब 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 अर्गोरिदम जो वर्ड है उसके लेटर्स को आपको अरेंज करना है और आप क्या-क्या देखे लेटर्ण्पलेस इल्गोरिदम अब यह जो है यहाँ आपको चार सब कुश्चन्द दिये हैं और वर्ड क्या देखते हैं अब जरा अगर algorithm word को हम देखे हैं तो algorithm word में सबसे पहले तो देखे कि कितरे letters है algorithm एक दो तीन चार पाच छेसात अक नो ओके सो algorithm is a nine letter word algorithm क्या है algorithm a nine letter word है यहां लिखे that algorithm ठीक है is a nine letter word ठीक है ना मुझे बताओ इसके अंदर कितने vowels है vowels कितने होंगे इसमें vowels और consonants कितने होंगे वह देख लो vowels और consonants अच्छा वावल्स क्या होते हैं वावल्स हमने पढ़ा है कि फिर बाकी बचे वह जो 26 में से यह पाच को अगर निकाल दे तो बाकी जो बचे के वह क्या होते है consonants होते है तो वावल्स है आपर कौन से कौन से यहाँ पर ए वावल्स है ए ए आई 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 ओ तो यह तीन वावल्स है यहाँ पर ठीक है here we have three vowels okay और consonant कितने हो जाए कि फिर अगर nine letter word है तो three vowels है तो six consonants होगी अब यार मुझे बताओ कि क्या बोल रहा है यह बोल रहा है clearly बता रहा है कि vowels are always together सारे vowels एक साथ लिखना है nine letter words में से तीन वावल्स को एक साथ लिखना है तो पहले तो यह बताओ कि यह तीन वावल कितने प्रकार से हम उसको अरेंज करेंगे ओके यहां लिखे three vowels can be arrange in three factorial जो three vowels है उनको हम three factorial में अरेंज करेंगे उसके बाद में हम इसको solve करेंगे फॉर्स पाला ठीक है ए लिख लीजे फिर consonants को हम कितने प्रकार से अरेंज कर सकते हैं छे consonants से लेकिन वर्ड कितने वर्ड का छोड़ दो आर आय छोड़ दो टी एच एम और फिर लिख दो ए ओ आय अब यहां पर जो ए वाय लिखा है मैंने यह तीनों की तीनों यहां एक लेटर का काम करेंगे कि तीनों एक साथ आपको लेना से तो फिर एखिर कौंट करो इसको कितने लेटर का वर्ड exercise यह यह एक होगा दो होगा तीनिक scattered taught अब्वाज़ चोनल पाछ शह और यहं पूरा όट पूरा साथ का का काम करेो को है कि अगर यह एक साथ आते है, अगर यह एक साथ आते है, सो दे विल बी काउंटेट, दे विल बी ऐस असिंगल लिट, वह सिंगल होंगे, ओके, दे विल बी ऐस सिंगल लेटर होंगे, टीके, दे विल बी, now there will be seven letter word अब seven letter word क्यों हो बता रहा हूँ मैं आपको कैसे देखे ये तीन के तीन जो है ये तीनों के तीनों एक letter का काम करेंगे क्योंकि ये एक साथ आ रहे है तो इसको हम one count करेंगे और बचे वे छे तो ये seven letter word होगा और seven letter word को आप कैसे arrange कर सकते हो you can arrange seven letter word in seven factorial okay so that we can arrange seven letter word as seven factorial so that total numbers of arrangement यहां लिखे four यहां लिखे ये जो reason लिखे when all the vowels are together when vowels are taken together we have total arrangements that is three factorial and seven factorial तो calculate कर लो उसको three factorial को आप क्या लिखोगे यहां पर three factorial जो होगा that will be three into two into one और seven factorial क्या होगा seven into six into five into four into three into two into one ठीक है इनको calculate कर लिजे जब आप इनको calculate करोगे जब आप इनको multiply करोगे तो you will get thirty thousand two hundred forty ठीक है यह इतना आप कर सकते हैं यह पहला वाला हो गया आपका अब देखें इसमें आपको हर जगा इसी थेorी लिखना है ठीक थोड़ा सा आप चाहे तो इसको मैं इसको rearrange कर देता हूँ आपके लिए मैं इसको थोड़ा side में लिख देता हूँ ठीक है और यहां से मैं इसकी थोड़ी size भी बदल सकता हूँ चाहिए इसको रख दीजिए इसी आईए अब इसमें अगले वाले पार्ट पर आते जो बोलता है कि no two vowels are together अब दो vowels एक साथ नहीं आना चाहिए अब यार अगर वावल एक साथ नहीं चाहिए अब यार अगर वावल एक साथ नहीं आते तो फिर बात किसी आएगी फिर उनका arrangement हमको करना पड़ेगा कि वह यावल फिर consonant फिर वावल फिर consonant ऐसे हमको कहा तो जाना पड़ेगा देखिए कितने हमारे पास में अगर आप काउंट करें तो वावल्स तो हमारे पास तीन ही है लेकिन यहां वावल्स की पॉजीशन कितनी आ रही एक, दो, तीन, चार, पाच, छे और साथ, वावल्स तीन है और मुझे साथ वेकेंड प्लेसे हैं मैरे पास भरने के लिए मतलब साथ प्लेसेश पर मुझे तीन भरना है तो यहां लिखिए इफ वी वान्ट तो मेक अर्रेंजमेंट सच देट वेन नो टू वावल्स कम तुगेधर देन वी विल मेक अर्टरनेट अर्रेंजमेंट्स ठीक है और अर्टरनेट अर्रेंजमेंट्स एश शोन अबोग जैसे उपर बताया है वैसे हम उसको अर्रेंज करेंगे मिली राइटिंग थोड़ी खराब आ रही है अब समझ सकने हैं यह काम थोड़ा अलग सा होता है तो ऐस तरह का अर्रेंजमेंट करना होगा अब ऐसे अर्रेंजमेंट्स कितने थे हमरे पास में पहले के पहले कौंसोनेंट्स कितने थे कौंसोनेंट्स थे हमारे पास देट वर सिक्स ओके और फोड़ा वोड़ाऱ् अब वावल्स के लिए बात क्या है for vowels there are seven places count करो जड़ा vowels कितनी जगा पे हम fill up कर सकते हैं तो एक, दो तीन, चार, पाच छे, साथ हमार पास वावल तो तीन ही है तो vowels can be arranged in यह लिखना आपको for vowels यह ऐसा लिखिए इसको मेरे इस कर देता हूं vowels can be arranged in 7C3 7C3 इसलिए कि 7 जगा है और 3 हमारे पास में वावल है तो 7C3 नहीं होगा 7P3 होगा, sorry तो 7P3 होगा उतलब क्या होगा, factorial 7 upon 7 minus 3 factorial तो क्या हो जाएगा factorial 7 upon factorial 4 तो इसको हम ऐसे लिख लें कि 7 into 6 into 5 into 4 4 factorial ठीक है upon का भी 4 factorial 4 factorial 4 factorial cancel तो 7 into 6 into 5 7 6 are 42, 42 5 are 210 ये 210 ways होगा, इसको लिखने का ठीक है, अब हम क्या करेंगे ये जो है हमारे पास में हमने ये जो वावल्स के लिए 6 factorial और ये जो लिए consonants के लिए, ये 120, 210 इनको साथ में लिख लेंगे तो यह लिखे so that total arrangements so that total arrangement कितने हो जाएगी total arrangement ये 6 factorial into 210 तो 6 factorial किता होगा 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 into 210 ठीक है, इनको आप multiply कर लिजे आप जब इनको multiply करते हैं तो आपको मिलता है that is पहले काम करो 6 5 होगा, 30 34 होगा, 120 123 होगा, 360 और ये होगा, 720 720 into 210 अब अगर आप इसको multiply करते हो तो आपको answer मिलता है 151,200 ठीक है, तो ये यहाँ पर total arrangements होगे कि when the vowels are not together ओके, when the vowels are not together इस तरह के इसमें ठीक है, इसको मैं light में लेके आता हूँ येस, इससे रहेगा ठीक है, और ऐसे इसको करना है, चली ये दो type हो गए एक काम कीजिए आप पहले type का screenshot ले लीजे ठीक है, एक question थोड़े बड़े है ठीक, लिखना होगा हमको और लिख लिख के उसको करना होगा ठीक, डारेक्ट हम नहीं कर सकते है उसके बाद में ये B वाला part है इसको ऐसे करना है अब हम C वाले पर आते हैं C क्या बोलता है C बोलता है Consonants are at the even position Consonants जो है वो even position है पहले आप इसका screenshot ले लिए फिर हम उसको करते है आईए दोस्तों इसमें अगला part करते है C वाला वो बोलता है Consonants are at the even position और देखिए मैंने उसके लिए यहाँ पर box बना के रखा है यहाँ पर 1 से लेकर 9 तक लेकर रखा है आप सोच रहे हैं 1 से लेकर 9 तक क्यों क्योंकि algorithm जो word है उसके अंदर 9 letters है ठीक है 9 letter का यह word है algorithm और उसके लिए हमने यहाँ पर इस तरह से box बना के रखा यह बोलता है Consonants are at the even position वह हमारे पास में consonants कितने है हमारे पास में है Consonants that is 6 ठीक है Consonants 6 है और vowels है हमारे पास में that is 3 अब यह बोलता है कि even position पर भरना मतलब यह 2 पर आप Consonant लिखोगे और 4 पर लिखोगे 6 पर लिखोगे और 8 पर लिखोगे मतलब मेरे पास 6 Consonant है और भरने की जगह कितनी है मेरे पास fill up करने की जगह है 1, 2, 3, 4 तो यहाँ आपको लिखना है Here Here we can Here we can Fill the Even position आपको even position बोला है Even position With vowel Okay Here we can fill the even position With Sorry, with Consonant ठीक है And we have And we have 6 Consonant हमारे पास में 6 Consonant है लेकिन हमारे पास में Position कितनी है 4 Position है So we can fill These 4 Places By That is 6 P 4 way में भरेंगे क्योंकि 6 में से 4 भरना है न आपको तो 6 P 4 ways होगी अच्छा 6 P 4 ways अगर होती है तो क्या होगा फिर answer वो होगा That is factorial 6 अपानuh 6 वो होगा 6都 6 6 Pix वो होगा 6 robot 6 वो हो इंटो लिखो odd place we can fill odd place we can fill odd place by three vowels and two consonants अब यहां पर को हमको रूल नहीं बोला है कि आपको यहां पर क्या करना है तो इस पाच को जो है इन पाच कोम सीदे सीदे क्या करेंगे 5 फेक्टर की कर देंगे तो वी कैन है यह फाइफ एक्टरिल मेंट्स तो फिल थी रिमेंगें प्लेसेश कि तो एक तो एक तोटल अरिजमेंट्स यहां लिखे टूटल नंबर ऑफ अरिजमेंट्स total arrangements आपको का करना पड़ेगा यह 360 को और यह factorial 5 को इनका multiply करना पड़ेगा तो लिहो यहापर 360 into 5 factorial 360 को 360 रखो 5 factorial को 5 into 4 into 3 into 2 into 1 कर लो ठीक है और जब आप इनको multiply करोगे तो आपको मिलेगा 43,200 43,200 ways हमारे पास यहां पर आ जाएगे total of the number, total arrangement बोलिए total number of the ways to form the word by using the given condition ठीक है, तो इसको भी आप इसका भी screenshot ले लीजे ठीक है, मैं इसको थोड़ा छोटा कर लेता हूँ चलिए इसके बाद में अगले point पर आते हैं, अगला point क्या बोलता है fourth वाला point, fourth वाला point बोलता है कि O is the first and T is at the last position, ओके यह देखिए A हो गया, B हो गया, C हो गया, अब हम D हम यहीं पर कर लेते हैं O बोलता है first position पर, और D बोलता है last position पर, ठीक है अब अगर यार हमको letter बराना है, तो मैं O यहाँ पर लिख दू और T last पर लिख दू, अब मेरे पास बच्चे हुए कितने ways है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, क्योंकि मेरे पास में 9 letters है, ठीक है तो यहाँ यह 7 places होगी, अब यार एक के लिए तो एक factory होगा इसके लिए एक factory होगा तो बात नहीं होगी, these seven places यह लिखे, these seven places can be filled by, factorial seven ways, क्योंकि साथ letter बचते है, Factor 7 का answer क्या होगा, multiply कर लो, seven into six into five into four into three into two into one, ठीक है, और वो क्या होता है, multiply करने पर आपको मिलेगा 5040, ठीक है, इस तरह से बहुत, यह तो बहुत ही simple है, अब यार देखो, एक ही question ऐसा है, आपको समझने आ रहा होगा कि, कितने बारी की से और कितना time इसको लगा है, ऐसा नहीं कि उठा की सीधे कर दिया, तो यह systematic आपको इस तरह से लिख के करना है, तब आपको marks मिलेगे, हाला कि जब आप CETS की तहरी करते हो, तो सीधे वहाँ पर आपको फटा-फट, सीधे समझ की सीधे लिखना है, सीधे आपको यह position पर आओ गया, इतना लिखने मैट्टा नहीं है, लेकिन हाँ पर आपको इसा लिखना है, ठीक है, statements के साथ, ठीक, चलिए अगर आप इसे लिखना चाहिए, इसका एक बार ले लिजे, A और D का, और फिर मैं इसको नीचे लाता हूँ, यह B का है, इसका screenshot ले लिजे, ठीक है, और फिर FC का भी ले लिजे, ठीक, चलि ग्रूप फोटोग्राफ निकालना है, और ग्रूप फोटोग्राफ की position देखे रखी है, इन ग्रूप फोटोग्राफ, six teachers are in the first row and 18, देखो क्या बोलता है, six teachers are in the first row and 18 students are in the second row, there are 12 students and six girls among the students, if the middle position is reserved for the principal and if no two girls are together, find a number of arrangements, यार बहुत कमा चीज़े, स्कूल में आपने इस तरह का फोटोग्राफ किचवाया होगा, इसमें एक थोड़ा सा correction आप कीज़े, आपकी एक question में, last year का ही यह question है, यह six teachers and principal बोलिए, यह principal यहाँ पर word use किया गया, यहाँ उन बताया नहीं, तो आ confusion होगा कि principal का है, तो पहली जो row है, यह first row है, यहाँ पर, देखें मैंने आप बना के रखा है, कि यह first row है, ठीक है, और यह second row है, ठीक है, अभी क्या बोल रहा है, यह first row में बता रहा है, कि 6 यहाँ पर, 8 में रुकिए, यहाँ बता रहा है, कि 6 teacher और principal, मतलब कुल मिला के 7 ल 4, 5, 6 और 7, अभी क्या बोल रहा है, यहाँ पर, यह बोल रहा है, यह first row के अंदर, जो है, छे teacher बोले है, और एक principal बोला है, condition क्या बताता देखो, if the middle position is reserved for the principal, principal किसके साथ है, teachers के साथ में, तो principal अगर यहाँ बैठ जाते हैं, तो teachers के लिए यह एक जगा, यह दूसरी जगा, यह तीसरी जगा, यह चौती जगा, यह पाचवी जगा, यह छटवी जगा, तो teachers के लिए position कितनी है, six positions है, teachers कितने है, six teachers है, तो यहाँ लिखिए, for the first row, all the six teachers have, six factorial arrangements, बराबर है न, छे है न, आप उसको ऐसा लिख दो, six p six लिखा तो भी चलेगा, six factorial लिखा तो भी चलेगा, ठीक है, यह teacher का काम हो गया, अब आगी क्या बोलता है, अगली line क्या बोलता है, देखो second row में क्या है, 18 students है, 18 students में 12 boys है और six girls है, पर यह बोलता क्या है, पहले म six, या कोई बात नहीं, line नहीं की चलता है, आपको दिख रही होगी line, यह बोलता है कि 12 boys है और six girls है, और बोलता है, यह बोलता है, no two girls, देखो, ध्यान से देखो, no two girls are together, दो लड़किया साथ में नहीं आईगी, तो भईया, यहाँ पर suppose मैं girl लिखता हूँ, हर एक एक प्ले position मुझे लेना पड़ेगी, ठीक है, मुझे बॉक्स को थोड़ा बड़ा करना पड़ेगा, क्योंकि एक में टोगे, यह वाला box लेना पड़ेगा, और यहाँ पर भी girl आ जाएगी, यहाँ पर भी एक girl आ जाएगी, ऐसा क्यों, यह girl शुरू में भी आ सकती है, पीछे भी आ आएगा, यहाँ देखो boys किते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, यह तो गड़बड होगी बात, बारा boys है ना, तो बारा boys तक जाना पड़ेगा, मुझे उतने box बराना पड़ेगा, एक मिट उकिए, लेट मी एरेज इस, इस box को कीच लेता हूँ मे यहाँ पर फिर अगे boy आए गए, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, और बारा, ठीक है, और अब हम क्या करते हैं, मैं इस box को, यह इसको, बॉक्स को थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, यहाँ से लेकर के, मैं इसको खील देता हूँ, य यह गण, यह गण, ठीक है, साथ में यहाँ भी एक गण आई जी, इसको और थोड़ा बड़ा कर लो, यह होगी जी, अब थोड़ा काउंट करना है आपको, देखो यह, बारा लड़के हैं, तो बारा लड़के हैं, तो इस जीने मैंने 12 बाज लिखे हैं, आप चाहो तो उन ठीक है, तो फूर 12 बाइज, अब एक अर्रेजमेंट हमने कर लिया, एक अर्रेजमेंट हमने फिर्स रोका कर लिया, यह इस 6 फैक्टोरियल, ओके, फूर 12 बाइज, यह लिखे, फूर, अर्रेजमेंट अफ ट्वल बाइज, वी हैव, 12 फैक्टोरियल बेज, 12 लोगों को लिखने के लिए 12 हम, पर हम आपर वोखे, क्योंकि 12 ही थे तो 12 ही जगा हो गई, अब हमारे पास girls कितनी है хл puppी उमारे पास में बाइज थे ट्वैल और girls केतनी थी and girls child fuel कर दें कितनी जगा और डेक्ष ri चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस, क्यारा, बारा, तेरा, तेरा जगा पर हम गर्ल्स को बिठा सकते हैं, तो यहां लिखो, we have 13 places to accommodate girls, but we have 6 girls, हमर पास 6 girls है, okay, so that, for the arrangements of 6 girls, we have, क्या होगा, 13 में से 6 लड़, 6 जगा भरना है लड़की है, तो 13 P6 हो जाएगा, ठीक है, sorry, आओ जाए यारी, माफ कीज़े, 13 P6 मतलब क्या हो गया, factorial 13 upon 13 minus 6 factorial, ठीक है, तो 13 into 12 into 11 into 10 into 9 into 8 into 7 to 6 into factorial 5, यह factorial 5, 13 में से 6 गया, तो 7 बसता है न, तो इतनी जूर जाने की ज़रूत नहीं, 7 तक ही करना पड़ेगा न, 7, और upon में आएगा, 7 factorial, काड़ दो इसको, ठीक है, तो हमारे पास क्या आया, तो यह क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, 13 factorial, और upon में आजाएगा, that is 7 factorial, अब आपको क्या करना है, यह 6 जो था हमारा, हमारे पास में, जो हमने पहले condition ली थी, कि जो 6 teachers के लिए arrangement लिए थे, पहली line के, तो 6 factorial था, फिर boys के लिए 12 factorial था, और यह girls के लिए यह position आई है, तो इन सब का हमको multiply करना पड़ेगा, और तब जाके हमको total arrangements मिलेगे, तो यहां लिखिए, required numbers of arrangements are 6 factorial into 12 factorial into 13 factorial upon 7 factorial, ठीक है, और इसको हमको calculate करना है, इसको तो आप calculate कर सकते हैं, आप चाहे तो इसको मैं थोड़ा simple कर देता हूं, कि यह 6 factorial है, यह 12 factorial है, यह 13 factorial है, और upon के, जो 7 factorial को मैं लिख के रखा है, upon में जो लिख के रखा है, उसको मैं लिख देता हूं, 7 into 6 factorial, तो क्या होगा, यह cancel हो जाएगा, यहां आ जाएगा, that is 12 factorial into 13 factorial, और upon में लगा दीजे जी, 7, होगे, बहुत simple है, कुछ भी difficult नहीं है, ठीक है, इस तरह से करना है, लेकिन यार, यहां पर एक बात ध्यान रखिए, कि इस तरह का question, exam में आने के chances है, यह थोड़े googly type के questions होते हैं, जो कि आपको घुमाते हैं, ठीक है, मैं थोड़ा से इनको rearrange कर लो, मतलब आपको अगर यहां पर जुरत पढ़ती है, इसको तरीके से हमको यह करने की, मैं इसको यहां लगा लेता हूं, और यह जो है, इसको मुठा के इधर रख देते हैं, मतलब आपको थोड़ा screenshot लेने में प्रॉलम नहीं आईगी, ठीक है, चले मैं इसको बढ़ा कर लेता हूं, चले मैं बीच में आ रहा हूं, सॉरी मैं अड़े जाता हूं बीच में से, चले इसको screenshot ले लीजे